Hey everyone, how are you all? I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज हम लोग अपना geography क्लास 6 में chapter 5 major domain of earth, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि हमने पहले चैप्टर्स में पढ़ा था कि अर्थ ही एक लौता ऐसा प्लैनेट है जहाँ पर जीवन या लाइफ पाई जाती है और जो हम ह्यूमन बीइंग्स हैं उनको ज़िंदा रहने के लिए लैंड चाहिए होता है, पानी और हवा। तो ये जो अर्थ है ना हमारी, ये बहुत कॉम्प्लेक्स है और इसके जो थ्री मेजर कंपोनेंट्स हैं जो overlap होते हैं ना आपस में, तभी वहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो हम लोगों को इसके ज़रूरी हिस्सों के बारे में बताया गया है। सबसे पहले पढ़ते हैं lithosphere के बारे में। हमारी धरती का जो सॉलिड पोर्शन है, मतलब हमारी ज़मीन का वो, वो पोर्शन है lithosphere. हमारी अर्थ से ऊपर की तरफ जब हम देखते हैं तो वो होता है atmosphere. Atmosphere में बहुत सारे गैसेस होते हैं जैसे oxygen, nitrogen, carbon dioxide and और भी गैसेस होते हैं। हमारी अर्थ का ऑलमोस्ट थ्री फोर्थ पार्ट जो है वो पानी से कवर है, इसलिए इसको हम लोग blue planet भी कहते हैं। पानी वाले पार्ट को कहते हैं hydrosphere. तो ये तीन जहाँ पर इंटरेक्ट करते हैं, जब इन तीनों का इंटरेक्शन होता है सिर्फ वहीं पर लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं biosphere. तो अब हम पढ़ेंगे lithosphere के बारे में। Lithosphere जो है वो सॉलिड पोर्शन अर्थ को कहते हैं lithosphere. ये बना होता है रॉक्स या चट्टानों का अर्थ क्रस्ट, जिसमें एक पतली सी लेयर होती है जो हमारी लाइफ को सस्टेन करने के लिए ज़रूरी है। दो मेजर डिवीजन है इसके, एक है Continents और सेकंड है ओशन बेसिन। जो सारे ओशंस हैं वर्ल्ड के वो आपस में कनेक्टेड हैं, मगर सारे लैंड मासेस वो, वो तो कनेक्टेड नहीं हैं। जो सी वाटर होता है वो तो हर जगह एक सा ही होता है और लैंड की जो हाइट होती है ना वो उसको हम मेज़र करते हैं सी लेवल से। मतलब सी की हाइट जो है वो ज़ीरो और सी से जितना ऊपर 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 जाते हैं उसको हम बोलते हैं एलिवेशन। और उससे उसी से किसी माउंटेन, किसी लैंड की हाइट मेज़र की जाती है। पेज नंबर थर्टी वन पर हमें वर्ल्ड के डिफरेंट ओशन बताए गए हैं। पीच कलर में जो है वो नॉर्थ अमेरिका है, dark yellow South America, green में अफ्रीका, पर्पल में यूरोप, और जो ये लाइट येलो में है ये सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है एशिया। ये पिंक में आइलैंड कॉन्टिनेंट है हमारे दुनिया के ऑस्ट्रेलिया। बाकी जो चार मेजर ओशंस हैं।
अब आते हैं पेज नंबर थर्टी टू पर। यहाँ पर बताया गया है हमारे जो माउंट एवरेस्ट है इसकी height above the sea level, जो कि हम ज़ीरो से काउंट करते हैं, वो है eight thousand eight hundred forty eight. और सबसे ज़्यादा डेप्थ जो मिली है हमें वो है पैसिफिक ओशन के मराइना ट्रेंच में, जो कि one one zero two two metres की है। अब ये एक ब्लू बॉक्स दे रखा है, अब अब इसके इसमें पढ़ते हैं। तो एडमंड हिलरी जो थे न्यूजीलैंड के और तेनजिंग नोर्गे इंडिया के, इन्होंने सबसे पहले माउंट एवरेस्ट को चढ़ा था 29 मई 1953 में। जुनको तेबाई जो कि जापान की थी, पहली वुमेन महिला थी जो कि 16 मई 1975 को चढ़ी थी। और हमारे इंडिया से बचेंद्री पाल, वो एक इंडियन वुमेन थी जो 23 मई 1984 को चढ़ी थी। अब हम पढ़ेंगे Continents के बारे में। सेवन मेजर Continents जो कि अभी हमने मैप में देखे थे। सबसे पहले कौन सा आता है? एशिया, जो है सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट दुनिया का। वो कवर करता है वन थर्ड एरिया दुनिया का। जो कॉन्टिनेंट है वो मेनली लाई करता है ये वाला ईस्टर्न हेमिस्फीयर पर। एशिया से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है जो कि 23 डिग्री नॉर्थ में लोकेटेड है और ये सेपरेट होता है यूरोप से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद रखिएगा, यूरल माउंटेन से। यूरोप प्लस एशिया को मिलाकर हम बोलते हैं यूरेशिया। अब हम सेकंड नंबर पे पढ़ेंगे यूरोप के बारे में। तो यूरोप जो है वो छोटा है एशिया से, जो कि वेस्ट साइड में पड़ता है एशिया के। आर्टिक सर्कल जो है वो पास करता है इससे और इसकी थ्री साइड वाटर बॉडीज़ है। इसके बाद हम पढ़ेंगे अफ्रीका के बारे में। अफ्रीका जो है वो सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है एशिया के बाद। ये एक एक लौता ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसमें Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर तीनों पास करते हैं। ये किसी और में ऐसा नहीं है। और अफ्रीका का बड़ा पार्ट साउदर्न हेमिस्फेयर में जाता है। दुनिया में सबसे बड़ा गर्म डेजर्ट है सहारा डेजर्ट, जो कि अफ्रीका के नॉर्दर्न पार्ट में मिलता है। और दुनिया की सबसे लंबी नदी जिसका नाम है नाइल नदी, वो भी अफ्रीका में मौजूद है। अब हम पढ़ेंगे फोर्थ नंबर पर नॉर्थ अमेरिका के बारे में। ये जो है तीसरे नंबर पे सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। ये एक नैरो पतले से लैंड से साउथ अमेरिका से जुड़ा हुआ है, जिसको ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसको क्या बोलते हैं हम, we called this Isthmus of Panama. The continent lie completely in the northern and western hemisphere. और ये नॉर्दर्न और वेस्टर्न हेमिस्फेयर में कम्प्लीटली लाई करता है। और आप लोग बताएंगे कि कौन से थ्री ओशंस जो हैं वो सराउंड करते हैं मैप में देख के। फिर हम पढ़ेंगे साउथ अमेरिका के बारे में। ये कहाँ पे लाई करता है? ये लाई करता है साउदर्न हेमिस्फेयर में।
जिसकी दो ओशन सराउंड करते हैं ईस्ट और वेस्ट में। The Andes world longest mountain range run through it length from north to south. और जो ये एंडीज़ है वो सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है जो कि इसमें लाई करती है और इसके अंदर लार्जेस्ट रिवर भी है जिसका नाम है अमेजन रिवर। फिर हम पढ़ेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो Australia is the smallest continent that lie entirely in the southern hemisphere. ये जो है साउदर्न हेमिस्फीयर पे पूरा लाई करता है और सबसे छोटा है ये। It is surrounded all sides by the ocean and sea. और ये चारों तरफ से ओशन और सी से घिरा हुआ है और इसको हम कहते हैं आइलैंड कॉन्टिनेंट। फिर अंटार्कटिका के बारे में। अंटार्कटिका इज़ जो है कम्प्लीटली साउदर्न हेमिस्फीयर पे है और वो एक बड़ा कॉन्टिनेंट है। South pole lie almost at the centre of continent as it, क्योंकि ये जो है इसका लोकेशन है साउथ पोलर रीजन में, तो ये हमेशा जो है एक मोटी लेयर मतलब बर्फ़ की उसमें जमी रहती है। There is no permanent human settlement और यहाँ पे जो है ह्यूमंस परमानेंटली नहीं रहते। और बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं अभी तक अंटार्कटिका के बारे में रिसर्च कर रही हैं और इंडिया ने भी जो है रिसर्च स्टेशन यहाँ पे बनाए हैं, जो कि ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम्स में भी आ चुका है, तो इसको याद रखिएगा। और इनका नाम मैत्री एंड दक्षिण गंगोत्री, इस तरह का क्वेश्चन आया था कि मैत्री और दक्षिण गंगोत्री क्या है, तो ये मैत्री और दक्षिण गंगोत्री जो है वो एक रिसर्च स्टेशन है जो कि इंडिया के हैं, अंटार्कटिका में बने हुए। ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। hydrosphere के बारे में हम लोग सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे। Please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.